तो बच्चे आज की सेशन की अगर हम बात करें तो आज हम यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं, regulation of respiration. हमारा जो respiration है, जो हमारा ब्रीदिंग है, जो हम इनहेलेशन और एक्सहेलेशन कर रहे हैं, इसके लिए हमारे ब्रेन में तीन तरीके के आपके सेंटर्स प्रेजेंट होंगे। कौन कौन से तीन सेंटर आपके यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे? सबसे पहला आपका आएगा रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर। ये किसमें प्रेजेंट होता है? आपके मेड्यूला ऑब्लिंगेटा में होगा एंड ये आपका मेन सेंटर है। इसके अलावा सेकंड सेंटर की अगर बात करो तो वो क्या है आपका यहाँ पे न्यूमोटैक्सिक सेंटर, जो कहाँ मिलेगा? पॉन्स में आपको मिलेगा, पॉन्स वेरोलाई में आपको मिलेगा। एंड then third आपका यहाँ पे आ जाएगा कीमोसेंसिटिव एरिया। नेम से ही पता चल रहा है कि ये किसी केमिकल के लिए या किसी गैस के लिए क्या होगा, सेंसिटिव होगा, आपके ब्रेन्स को क्या करेगा, सिग्नल सेंड करेगा। आपकी एनसीईआरटी में मेंशन है कि जो आपका carbon dioxide है ये क्या करता है, वाटर के साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है, सबसे पहले तो आपका कार्बोनिक एसिड बनाता है, that is your H two C O three. अब ये जो आपका एच टू सी ओ थ्री है ये क्या होगा, डिसोशिएट होगा एंड डिसोशिएट होके ये क्या बनाएगा आपके यहाँ पे H plus ion और बाइकार्बोनेट आयंस का फॉर्मेशन करेगा। तो देखो आपका carbon dioxide बढ़ रहा है तो उसके साथ साथ आपका H plus भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Medha Joshi एंड मैं स्वागत करती हूं आपका अपने amazing platform infinity learn by Shri Chaitanya में। तो बच्चे आज की सेशन की अगर हम बात करें तो आज हम यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं, regulation of respiration. ये हमारे एनसीईआरटी के अंदर एक बहुत छोटा सा टॉपिक गिवन है, बट इससे जो क्वेश्चंस है, क्वेश्चन काफी अच्छे पूछे जाते हैं और अगर आप अपने जो भी क्वेश्चंस लगाओगे, जैसे आप अपने पीवाईक्यूज लगाओगे या फिर आप इससे रिलेटेड और क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो एक छोटे से टॉपिक से आप देखोगे कि बहुत सारे आपके पास क्वेश्चंस उठ के आ जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का टॉपिक जो क्या है हमारा regulation of respiration. तो अगर हम अपने इस टॉपिक की बात करें, हमारा जो respiration है, जो हमारा ब्रीदिंग है, जो हम इनहेलेशन और एक्सहेलेशन कर रहे हैं, इसके लिए हमारे ब्रेन में तीन तरीके के आपके सेंटर्स प्रेजेंट होंगे। किसमें प्रेजेंट है? हमारे ब्रेन के अंदर है। और कितने हैं टोटल? तीन तरीके के आपके सेंटर प्रेजेंट होंगे। कौन कौन से तीन सेंटर आपके यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे? सबसे पहला आपका आएगा रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर। ये किसमें प्रेजेंट होता है? आपके मेड्यूला ऑब्लिंगेटा में होगा एंड ये आपका मेन सेंटर है। इसके अलावा सेकंड सेंटर की अगर बात करो तो वो क्या है आपका यहाँ पे न्यूमोटैक्सिक सेंटर, जो कहाँ मिलेगा? पॉन्स में आपको मिलेगा, पॉन्स वेरोलाई में आपको मिलेगा।
एंड then third आपका यहाँ पे आ जाएगा कीमोसेंसिटिव एरिया। नेम से ही पता चल रहा है कि ये किसी केमिकल के लिए या किसी गैस के लिए क्या होगा, सेंसिटिव होगा, आपके ब्रेन्स को क्या करेगा, सिग्नल सेंड करेगा। तो ब्रेन में आपको तीन तरीके के क्या मिले, रेस्पिरेटरी सेंटर मिले, जो कौन-कौन से आपने बताया, एक तो आपका यहाँ पे बताया न्यूमोटैक्सिक सेंटर बताया, इसके अलावा आपने क्या बताया अपना यहाँ पे मेड्यूला ऑब्लंगेटा में जो क्या है आपका यहाँ पे रिदमिक सेंटर है। तो हम इन तीनों सेंटर को एक एक करके स्टडी करेंगे। सबसे पहले अगर आप अपने सेंटर की बात करो तो सबसे पहला सेंटर क्या है आपका यहाँ पे रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है। नेम से ही आपको समझ आ रहा होगा कि जो क्या करेगा, आपकी जो ब्रीदिंग रेट है जो उसको आपका कंट्रोल करके रखेगा, रेगुलेट करके रखेगा। तो ये कहाँ प्रेजेंट होगा, लोकेशन की अगर आप बात करो तो किसमें मिलेगा, मेड्यूला ऑब्लंगेटा के अंदर मिलेगा। मेड्यूला ऑब्लंगेटा हमें पता है ब्रेन के कौन से पार्ट में प्रेजेंट होता है, हाइंड ब्रेन में होता है, सबसे पीछे की तरफ प्रेजेंट होगा। ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल होगा किसके लिए, for the regulation of respiration. कि जो हमारी ब्रीदिंग है जो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट आपका सेंटर है वो यही आपका रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है। आपको पता होगा अगर हम अपनी रेस्पिरेटरी रेट की बात करें तो कितनी होती है, ऑलमोस्ट आपकी 12 टू 16 टाइम्स पर मिनट होती है। मतलब हम एक मिनट में कितनी बार इनहेल और एक्सहेल करते हैं आपका टोटल 12 टू 16 टाइम्स करते हैं। अब ये 12 टू 16 टाइम्स तो कितने उसमें है आपका, एक मिनट में है। तो अगर आप अपनी एक ब्रीदिंग की बात करो तो वो ऑलमोस्ट कितना हो जाएगा आपका, 12 टू 16 टाइम्स तो पर मिनट है। बट अगर आप अपनी एक ब्रीदिंग की बात करो कि मतलब आप एक बार में कितने टाइम ड्यूरेशन में इनहेल और एक्सहेल कर रहे हो तो वो कितने टाइम ड्यूरेशन का होगा आपका यहाँ पे 0.5 सेकंड का होगा। हम कैलकुलेट कर सकते हैं, इतनी मैथ्स तो हम सबने पढ़ी है कि आपका जो टोटल टाइम ड्यूरेशन होगा वो तो कितना है, 12 टू 16 टाइम पर मिनट है। बट अगर मैं केवल एक ब्रीदिंग की बात करूं, केवल एक इनहेल और एक्सहेल की बात करूं तो वो कितना होगा आपका, 0.5 सेकंड होगा। ये क्या हो गई आपकी एक ब्रीदिंग की आप बात कर रहे हो, और इसको कौन रेगुलेट कर रहा है आपका, मेड्यूला ऑब्लंगेटा कर रहा है। तो ये तो आपका पहला सेंटर था। अब नेक्स्ट सेंटर की अगर आप बात करो तो नेक्स्ट सेंटर क्या आता है आपका यहाँ पे, न्यूमोटैक्सिक सेंटर। जो हमारा न्यूमोटैक्सिक सेंटर है वो कहाँ प्रेजेंट होगा, वो आपका पॉन्स वेरोलाई के अंदर प्रेजेंट होगा। ये जो पॉन्स वेरोलाई है ये भी किसका पार्ट है बच्चे, आपके हाइंड ब्रेन का पार्ट है। Medulla oblongata as well as pons varolii दोनों किसमें मिलते हैं, हमारे ब्रेन के हाइंड ब्रेन में मिलते हैं।
ये क्या करता है, अब इसका क्या फंक्शन है? मेन तो हमारे लिए क्या था आपका मेड्यूला ऑब्लंगेटा था, जो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर था। अब जो आपका न्यूमोटैक्सिक सेंटर है, जो पॉन्स वेरोलाई का आपका सेंटर है, ये क्या करता है, इसको आप क्या बोलते हो, स्विच ऑफ पॉइंट। किसका स्विच ऑफ पॉइंट बोलते हो आप? अपने इनहेलेशन का, इंस्पायरेशन का क्या बोलते हो आप इसका, स्विच ऑफ पॉइंट बोलते हो। ये क्या करता है, जो हमारे इनहेलेशन का जो टाइम ड्यूरेशन है उसको क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा, जिससे हमारी जो रेस्पिरेटरी रेट है वो क्या हो जाए आपकी, ऑल्टर हो जाए। अब ये ऐसा क्यों करेगा और कब करेगा? <clears throat> हमने क्या बोला बच्चे यहाँ पे कि ये क्या कर रहा है, इनहेलेशन के टाइम ड्यूरेशन को रिड्यूस कर रहा है। क्यों कर रहा है? आपकी बॉडी में क्या ज्यादा हो गया है, carbon dioxide ज्यादा हो गया है, तो आपको इस carbon dioxide को बाहर निकालना है बॉडी से। तो आप क्या करोगे, मोर अमाउंट में एक्सहेल करोगे, एयर को ज्यादा बाहर निकालोगे और इनहेलेशन का जो टाइम ड्यूरेशन है वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। इसीलिए आपने इसको क्या बोला है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर, या फिर आपने इसको क्या बोला है, स्विच ऑफ पॉइंट बोला है। किसका बोला है, इनहेलेशन का बोला है। ये क्लियर हो गया हमें। अब थर्ड जो आपका यहाँ पे सेंटर आता है वो कौन सा आता है आपका यहाँ पे, कीमोसेंसिटिव एरिया। मैंने पहले ही बोला, आपको नाम से ही क्लियर हो रहा होगा, कीमोसेंसिटिव मतलब किसके लिए सेंसिटिव है, केमिकल्स के लिए सेंसिटिव है। तो ये जो आपका कीमोसेंसिटिव एरिया है ये कहाँ प्रेजेंट होता है, एडजेसेंट होता है टू द रिदम सेंटर। पहला क्वेश्चन बनता है कि कीमोसेंसिटिव एरिया कहाँ प्रेजेंट होगा, तो कहाँ होगा कि जो हमारा रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है उसके एडजेसेंट प्रेजेंट होगा, उसके बगल में प्रेजेंट होगा। एंड ये किसके लिए सेंसिटिव है, आपने नेम बोला ना कीमोसेंसिटिव, किसके लिए सेंसिटिव होगा, आपके carbon dioxide and hydrogen ions के लिए सेंसिटिव होगा। कि जब हमारी बॉडी में carbon dioxide ज्यादा हो जाएगी तो आपका ये जो कीमोसेंसिटिव एरिया है ये क्या हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा। कि अगर आपका carbon dioxide इंक्रीज हुआ या हाइड्रोजन आयन इंक्रीज हुआ तो इसने क्या कर दिया, अपना एक्टिवेट कर दिया सेंटर को। एंड then इसने क्या किए, सिग्नल किसको सेंड किया, आपके रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर को, दैट मींस मेड्यूला ऑब्लंगेटा को इसने क्या करे, सिग्नल्स को सेंड किया। बच्चे आपने एक इक्वेशन पढ़ा होगा अपना, आपकी एनसीईआरटी में मेंशन है कि जो आपका carbon dioxide है ये क्या करता है, वाटर के साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है, सबसे पहले तो आपका कार्बोनिक एसिड बनाता है, that is your H two C O three.
अब ये जो आपका H2CO3 है ये क्या होगा, डिसोशिएट होगा एंड डिसोशिएट होके ये क्या बनाएगा आपके यहाँ पे H plus ion और बाइकार्बोनेट आयंस का फॉर्मेशन करेगा। तो देखो आपका carbon dioxide बढ़ रहा है तो उसके साथ साथ आपका H plus भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। हमें समझ आया carbon dioxide तो हमें पता है कैसे बढ़ रहा है, लेकिन H plus ion का हमें आइडिया नहीं रहता। तो अगर carbon dioxide बढ़ेगा तो आपका H plus ion भी क्या होगा यहाँ पे इंक्रीज होगा। और हमें पता है अगर H plus ion increase हुआ तो आपका पीएच की अगर मैं बात करूं तो पीएच क्या हो जाएगा आपका, डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा H plus ion और पीएच क्या है आपके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो बेटा ये आपके PYQ का क्वेश्चन है, आपके PYQ में कई बार ये कॉन्सेप्ट रिपीट हुआ है, तो इसे तो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे मार्क करना है, थ्री स्टार देने, क्योंकि PYQ में ऐसे क्वेश्चन काफी ज्यादा आए थे। आपने कहा carbon dioxide बढ़ा, H plus ion बढ़ा, अब इसने क्या किया, कीमो सेंसिटिव एरिया को क्या कर दिया, सेंटर को यहाँ पे एक्टिवेट कर दिया। उसने जो आपके सिग्नल्स है वो किसको भेज दिए, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर को भेज दिए, ताकि वो क्या करे, carbon dioxide को बॉडी से बाहर निकाले। ठीक है, इतना क्लियर है हम सबको। अब जो इसके रिसेप्टर होंगे, ये जो आपके carbon dioxide and H plus ion के लिए जो आपके रिसेप्टर है वो कहाँ प्रेजेंट होंगे, आपके aortic arch and carotid artery में होंगे। ऐसा क्यों है, ये आपके आर्टरीज के अंदर ही क्यों है? क्योंकि आपको पता है बेटा कि जो हमारी आर्टरी है वो क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को सप्लाई करती है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड का क्या मतलब है कि उसमें क्या होगा, मोर अमाउंट ऑफ oxygen होगा as compare to the carbon dioxide. अब अगर आपके ऑक्सीजनेटेड ब्लड में carbon dioxide बढ़ेगा तो that means हमें बहुत इजीली पता चल जाएगा। अब अगर आप इसी की जगह वेन्स अगर ले लेते तो वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जा रही है, उसमें ज्यादा carbon dioxide होगा, तो वहां तो इंक्रीज भी अगर हो गया तो वो आपको इतना इजीली रिकॉग्नाइज नहीं होगा। इसीलिए बच्चे इसके जो रिसेप्टर्स है वो किस में प्रेजेंट होंगे, आपकी आयोटिक आर्क एंड आपका कैरोटिड आर्टरी, मतलब जो किस में प्रेजेंट होती है, नेक रीजन में होती है, जो ब्रेन को क्या करेगी, ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई करेगी। उसमें क्या प्रेजेंट होंगे आपके carbon dioxide and H plus ion के रिसेप्टर प्रेजेंट होंगे। ये क्या करेंगे, किसको सिग्नल भेजेंगे, रिदम सेंटर को भेजेंगे, ताकि वो क्या करे, बॉडी से बाहर carbon dioxide को रिमूव कर सके। तो बेटा ये आपका बहुत ही छोटा सा एक टॉपिक है, है ना, एनसीईआरटी में बहुत छोटा सा आपका ये पैराग्राफ दिया है, बहुत छोटा सा टॉपिक दिया है, लेकिन नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखो तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इससे आपके नीट में ऑलमोस्ट थ्री टू फोर टाइम्स क्या हुए हैं, क्वेश्चन रिपीट हुए हैं।
आपका कॉन्सेप्ट यही रहा है, बस उसको क्या कर दिया गया है, घुमा के आपको पूछ लिया गया है। तो ये आपका टॉपिक तो बहुत इजी है, आपको केवल तीन अपने सेंटर याद करने। कौन कौन से तीन सेंटर है? सबसे पहले आपने रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर पढ़ा, जो आपका प्राइमरी सेंटर है मेडुला ऑब्लंगेटा। देन सेकेंड आपने क्या पढ़ा, अपना न्यूमोटैक्सिक सेंटर पढ़ा, जो किसमें प्रेजेंट है, पॉन्स वेरोलाई में, और वो क्या कर रहा है, इनहेलेशन के टाइम ड्यूरेशन को रिड्यूस कर रहा है। एंड तीसरा आपने क्या पढ़ा बच्चे, अभी कीमो सेंसिटिव एरिया पढ़ा, जो रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर के जस्ट बगल में प्रेजेंट है। एंड ये क्या कर रहा है, carbon dioxide एंड वो आपका जो H प्लस आयन है उसके लिए कैसा है, सेंसिटिव है। और इसके रिसेप्टर किसमें आपने पढ़े, aortic arch and carotid artery में पढ़े। तो आपने पढ़ते पढ़ते अभी मेरे साथ लेक्चर देखते देखते आपको ये सारी चीजें याद हो गई होंगी। आई थिंक आपको सब चीजें समझ आ गई होंगी, है ना। अब आपको क्या करना है, हमने टॉपिक पढ़ लिया है, अब आपको क्या करना है, इसके लिए अपनी एनसीईआरटी को उठाना है, एनसीईआरटी को पढ़ना है, समझना है, एंड देन उसके इस, क्या देखने हैं, इस टॉपिक के पीवाईक्यू देखने हैं और वो अपनी एनसीईआरटी में मार्क करने हैं, ताकि इससे रिलेटेड अगर आपके पास क्वेश्चन आए NEET 2024 में या 25 में तो आप उसको रॉन्ग नहीं कर सको, ठीक है। तो अब आप सब क्या करोगे, अपनी एनसीईआरटी को पढ़ोगे, ठीक है। तो आप अब इसे देखिए, लेक्चर को देखिए, एनसीईआरटी पढ़िए, और आपका कोई भी अगर डाउट आता है तो आप अपना चैट बॉक्स या फिर टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं। जो आपका इन्फिनिटी लर्न का टेलीग्राम चैनल है, आप उसमें इसको पूछ सकते हैं। तो बेटा thank you so much, like and subscribe our channel, thank you.